दोस्तों, क्या आपको पता है रावण और महाबली pawanputra Hanuman ji में कौन थे सबसे शक्तिशाली? दोस्तों, Hanuman ji और रावण दोनों ही महान शक्तिशाली व्यक्तित्व हैं, लेकिन दोनों की शक्तियों का स्वरूप और उपयोग अलग अलग था। रावण एक महाबली और विद्वान राजा था जिसे शिव जी का वरदान प्राप्त था। उसके पास असाधारण शारीरिक शक्ति, बुद्धिमत्ता और तंत्र मंत्र का ज्ञान था। वह एक महान योद्धा था और उसे अनेकों दिव्य अस्त्र शस्त्र प्राप्त थे। रावण ने अपने तपस्या से ब्रह्मा और शिव जी से अमरता और अजेयता के वरदान प्राप्त किए थे, जिससे वह अत्यंत शक्तिशाली बन गया था। Hanuman ji भगवान शिव के अवतार माने जाते हैं और वे असीम शक्ति, वेग और दिव्य शक्तियों से संपन्न थे। Hanuman ji की सबसे बड़ी शक्ति उनकी भक्ति और समर्पण थी। वे भगवान राम के अनन्य भक्त थे और उनकी भक्ति के कारण वे किसी भी चुनौती का सामना कर सकते थे। Hanuman ji के पास अष्टसिद्धि और नव निधियों का ज्ञान था, जिससे वे किसी भी समय अपनी शक्ति को बढ़ा सकते थे। यदि शक्ति के मापदंड के रूप में भक्ति, निष्ठा और दिव्यता को देखा जाए तो Hanuman ji अधिक शक्तिशाली माने जाते हैं। उनके पास शारीरिक बल के साथ साथ दिव्य शक्ति थी, जो उन्हें अजेय बनाती थी। उन्होंने कई अवसरों पर अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया, जैसे रावण की लंका को जलाना और उसकी सेना का नाश करना। रामायण के अनुसार अंततः रावण भगवान राम के हाथों पराजित होता है, जबकि Hanuman ji अपने संपूर्ण समर्पण और शक्ति से हर चुनौती का सामना करते हैं। दोस्तों, कमेंट Jai Shri Ram लिखकर चैनल को सब्सक्राइब करें।